प्रद्धन मंत्री श्री नरेंद्रमोती जी लक्सोखा के स्पिकार श्री ओम बिल्ला जी चिफ जस्टिस एन बी रमन्ना जी संमानीत संसत्कन अन्यों महनुभवों देवियों और सोजोनों तथा मेरे प्यारे देशो बासियों सभी को जोहार भारत के सर्वच संविधनिक पधपध निर्पाचित करने के लिए मैं सभी संसोतों और सभी विधन सबसों का हरदीग आभार व्यक्त कर आपका मत देश के परोणो नागरिकों के विश्वास की अभिव्यक्ति है में भारत के समस्त नागरिकों की आशा अकांख्या और पधिकारों की प्रतिक इस पवित्र संग्षों से सभी देश वासियों का पूरी बिनम्रद्य से अभिनंदन करते आपकी आत्मियता आपका विश्वास और आपका सोयो मेरे लिए इस नई दाइतों का निभाने में मेरी बहुत बड़ी ताकत रहे मुझे राष्टपति के रूप में देश ने एक एसे महत्तोपन कालखन में चुना है जोब हम अपनी आजादी का उम्रित महसब मना रहे हैं और आज आजादी के पचहतर में बस में मुझे ये नाया दाइतों मिला है इसे एतिहासिक समय में जो भारत अगले 25 वर्षों के भीजन को हासिल करने के लिए पूरी उज्जा से जूटा हुआ है मुझे ये जिमेदारी मिलेना मेरा बहुत बड़ा सोभाग्य है में देश की एसी पहली राष्टपिती भी हूँ जिसका जन आजाद भारत में हुआ है हमारे साधिन्ता सेनानियों ने आजाद हिंदूस्तान के हम नागुरिकों से जो अपेखाई की थी उनकी पूर्ति के लिए इस अम्रित काल में हमें तेज गति से काम करना होगा इन 25 बर्सों में अम्रित काल की सिध्धी का रास्ता दो पट्री पर आगे बढ़ेगा सब का प्रयास और सब का कर्तब भारत के उज्जल भविशत के नहीं विकास जात्रा हमें सोब के प्रयास से करनी है कौतब व्यवद पर चलते हुए करनी ही है काल यानि 26 जुलाई को कारगिल विजोई दिवस भी है ये दिन भारत की सेनाओं के सर्य और सोयों दोनों का ही प्रतिक है मैं आज देश की सेनाओं को तो था देश के समस्त नागोरिकों को कारगिल विजोई दिवस की अगरिम सुब कामनाई देती देवियों और सुजोन मैंने अपनी जीवन जात्रा पूर्वी भारत में ओडिशा के एक छोटे से आदिवासी गाउं से सुरू की थी मैं जिस प्रिश्ट भूमी से आती हूँ औहां मेरे लिए प्रारूम्बिक सिच्छा प्राप्त करना भी एक सपने जैसा ही था लेकिन उन्हेक वाधाओं के बाब जूत मेरा संकल द्रेड रहा और मैं पोलेज जाने वाली अपने गाउं की पहली बेटी थी मैं जन्चातिय समाज से हूँ और वार्ड कांसिलर से लेकर भारत की राष्टपती बनने तोपका अवस्वर मुझे मिला है ये लग्तंत्र की जननी भारत वर्ष की महानता है ये हमारे लग्तंत्र की ही सक्ति है कि उसमें एक गरीब घर के पैदा हुने बेटी दूर सुदूर आदिवासी छेत्र में पैदा हुई बेटी भारत के सर्बज सम्भिधानिक पत्तक पहुंशा राष्टपति के पत पहुंचना मेरी व्यक्तिकत उपलब्धी नहीं है ये भारत की प्रत्यक गरीब की उपलब्धी है अमरा निर्बाचन इस बात का सुबुत है कि भारत में गरीब सपने भी देख सकता है और उन्हें भूरा भी कर सकता और ये मेरे लिए बहुत संतोष की बात है कि जो सधियों से बंचित रहे जो जीवन विकास के लाब से तूर रहे वे गरीब दलित पिछड़े तो था आदिवसी मुझे ये अपना प्रतिभीम देख सकती है मेरे इस निर्वाचन में देश के गरीब वा का अशिर्वात सामिल है देश की करोडों, मोहिलाओं और बेटियों के सोपनों और स्यामर्थ की जलक है मेरे इस निर्वाचन में पुराने लीक से हटकर नई रास्ता पर चलने वाले भारत के आज के जिवाओं का साहोस्भी समिल है एसे प्रगति सिल भारत का नेत्रुत करते हुए, आज मैं खूद को गोर्वानित में सुस कर रही हूँ मैं आज समस्त देश ब्यासियों को, विशेशकर भारत के जुवाओं को, तो था भारत की मोहिलाओं को ये विश्वास दिलाती हूँ कि इस पत्वर कार्य कारते हुए, मेरे लिए उनके हीत सर्व करी हूँगे देवियों और सोजन, मेरे सामने भारत के राष्टपतिपत की एसी महान विरासत है जिसने विश्व में भारत ये लगतंत्र की प्रतिष्टा का निरणत और मजभूत किया है देश के प्रत्वम राष्ट्रपति डक्टर राजेंद्र प्रसाथ से लेकर श्री रामनात को बिंचितक औनेक विभूतियों ने इस पत्व को सुसभिद किया है इस पत्व के साथ साथ देश ने इस महान परंपरा के प्रतिनिधित्तों का दाईत भी मुझे सुंपा है संबिधान के आलोग में मैं पूरी निष्टा से अपनी कुट्व्यों का निर्वहन करूँगी मेरे लिए भारत के लक्तांत्रिक, सांस्कृतिक आदर्स और सभी देश बासी हमेशा मेरे उर्ज्या के स्रोत रहेंगे देवियों और सोजन हमारे संबिधानिक संग्राम में सधिनता संग्राम में एक राष्ट के तोर पर भारत की नए जात्रा की रूपे का तेयार की है हमारा साधिनता संग्राम उन संगर्षों और बलिदानों की अभिरल धारा है जिसने आजाद भारत के लिए कितनी ही आदस्यों और सम्भावनाव की सिंचा था। पुज्य बापुने हमें सोराज, सोदेशी, सच्छता और सच्ता ग्रह द्वाराब भारत के सांस्कृतिक आदस्यों की स्तापना का मार्गत दिखाया था। नेताजी सुभाष चंद्रबस, नेहरूजी, सद्धार पटेल, बाबा साहब आम्वेदकर, भगत्चिंग, सुकदेव, राजगुरु, चंद्रशेकर आजाद जेशे। अनकीने साधिन तस सन्यानियोंने हमें राष्ट की सभिमान को सर्व परियराखने की सिख्छा दी थी। राणी लच्मीवाई, राणी बेलू निचियार, राणी गाई दिनल्गु और राणी चेन्नी माजेशी अनेको विरांगोनावने राष्ट इछ्छा और राष्ट निर्माण में नारी सक्तिकी भुमिकांको नेई उज्जा दी है। संथाल क्रांथी, पाइक क्रांथी से लेका कोल क्रांथी और भील क्रांथी ने सतंत्र उत्र संग्रा में आधिवाशी जोगदान को और सोशक प्याथ। सामाजीक उत्थान एबंग देश प्रेम के लिए धर्तियावा भुगवान विष्टामुंडा जी के बलिदान से हमें प्रेरोना मिली थी। मुझे खुशी है कि आजादी की लढ़ाई में जन्जातियों समुदाय के यगदान को समर्पीत अनेक मियूजयों देश भर में बनवाय जा रहा है। देवियों और सोजोनों एक संगसोदियों लगतंत्रों के रूप में वचहतर वोर्ष में भारत ने प्रगोति के संकल्प को सोहभागिता एबंग स्वर्ब सम्मति से आगे बढ़ाया है। विविधताओं से भरे अपने देश में हम उनेक भासा, धर्म, संप्रता, ठानपान, रहन सेहन, रिती रिवाजों का अपनाती हुई एक भारत, स्रेष्ट भारत के निर्माण में सक्रिया है। आजादी के पचहत्तोर्वें बोस के अफसर पर आया है अम्रुद काल। भारत के लिए नए संकल्प का काल खंड है। आज में इस नए जूग के स्वागत में आपने देश को नए सोच के साथ तत्कोर और तेयार देख रही हुए। भारत और हर छेत्रों में विकास का नाय अद्धाय जोड रहा है। परानाम हमारी के वशिक संकट का सामना कन्ने में भारत ने जिस तरह का सामर्थ दिखाया है। उसने पूरे विश्व में भारत के साथ बढ़ाया है। हम हिंदुस्तानियों ने अपने प्रयासों से ना सिर्थ इस वशिक चुनती का सामना किया। बलकि दुनिया के सामने नई मापदोन भी स्तापित की। कुछी दिन में, कुछ दिन पहले भारत ने कोरोना वेक्सिन की 200 क्रोड डोज लगाने का किर्तिमान पनाया। इस पूरी लड़ाई में भारत के लोगों ने जिस सहयों, साहोस और यक्सोहयों का परिचय दिया। ओए एक समाज के रूप में हमारी बढ़ती हुई सक्ती और संबेद्धन सिल्ता का प्रति थे। भारत ने इन मुश्किल हालात में ना केवल खूद को संभाला बलकि दुनिया की मदद भी की। कोराना महामरी से बने माहल में आज दुनिया भारत को नई विश्वास से देख रहे हैं। दुनिया की आर्थिक स्थिर्था के लिए साप्लाइचेन की सुगमता के लिए और बैसिक सांती के लिए दुनिया को भारत से बहुत उमीद हैं। आगामी महिनों में भारत अपनी अध्यक्यता में G20 ग्रूप की मेजबानी भी कनने जा रहे हैं। इसमें दुनिया के 20 बड़े देश भारत की अध्यक्यता में बैसिक विश्वयों पर मन्थन करेंगे। मुझे विश्व से भारत में हने बाले इस मन्थन से जो निश्कर्ष और नितियां निर्धारित होंगे। उनसे आने बाले दोसों को की दिशा तैई होगी। देवियों और सोजन। दोसों को पहले मुझे रायरोंपूर में श्री औरविंदो इंटिग्राल स्कूल में सिख्यक के रूप में कार्य करने का अफसर मिला था। कुछी दिनों के बाद श्री औरविंदो जी की एक सो पचासमें जन्म जन्ती मनाये जाएगी। श्री औरविंदो के विचारों ने मुझे निरौंत और प्रेरित किया है। जोन प्रतिनदी के रूप में विभिन वदोंक और कार्य करते हुए और फिर राजपल के रूप में भी मेरा सिख्यों सुष्थानों के साथ सक्रियों जुडाव रहा है। मैंने देश के जुबाओं के उस्सा और आत्मोबोल को करिब से देखा है। हम सुभी के स्रधेव पटोल जी कहा करते थे कि देश के जुबा जो आगे बढ़ते हैं तो वो इसी अपने ही भाग्य नहीं बनाते बलकि देश का भी भाग्य बनाते हैं। आज हम इसे सोच होते देख रहे हैं। भोकाल फोर लोकाल से लेकार डिजिटाल इंडिया तक हार चेत्र में आगे बढ़रा आज का भारत। विशो के साथ कदम से कदम मिलाकार वद्धोकी क्रांती 4.0 के लिए पूरी तरा भारत तेयार है। रेकोर्ड संख्या में बन रहे स्टार्ट आप्स में नए नए इनवेट्शन्स में दूर सुधूर छेत्र में डिजिटाल टेक्नोलोजी की सिवकर योता में भारत के युवाओं की बड़ी भूमिका है। बीती बर्स में भारत ने जिस तरह मोहिला ससक्ति करण के लिए निर्नोय लिये हैं। नितिया बनाए गिये हैं। इससे भी देश में एक नए सक्ति का संचार हुआ है। मैं चाहती हुँ कि हमारी सभी बेहने पाबेटियां अधिक से अधिक ससक्तों तो थावे देश के हार छेत्रों में अपना योगदान बढ़ाती रहे। मैं अपने देश के जुबाओं से कहना चाहती हुँ कि आप नाके बल अपने भविशो का निर्मन कर रहे हैं। वालकि भविशो के भारत की नीब भी राक रहे हैं। देश के राष्ट्रोपती के तोर पर मेरा हमेशा आपको पूरा सोहयोग रहेगा। देवियों और सुझों विकास और प्रगति सिल्ता का अर्थ निरंत और आगे बढ़ना होता है। लेकिन साथ ही अपने अतित का ज्ञान भी उतना ही आवश्योग है। आज जो विशो सास्टेनेबल प्लानेट की बात कर रहे हैं। तो उसमें भारत की प्राचीन परंपरा हमारी अतित की सास्टेनेबल लाइफस्टाइल की भूमी का और बढ़ जाती है। मेरा जन तो उस जन जात्यों परंपरा से हुआ है। जिसने हजारों बोस से प्रकुति के साथ तालमेल बना का जीबन को आगे बढ़ाया है। मैंने जंगल और जलासोयों के महत्तों को अपने जीबन में मेहसूस किया है। हम प्रकुति से जरूरी संग्साधों लेते हैं और उतनी ही स्रद्धा से प्रकुति से सेभा भी करते हैं। इहां संभेद्वन सिल्ता का आज बशीक वनिर्यवार्योता बन गया है। मुझे इस बात की प्रसंता है कि भारत पर्यावणों सोरक्षन के चेत्रों में बिश्चो का मार्गदर्शक बन रहा है। देवियों और सोजन मैंने अपने अप्तोक के जीवन में जोन सेभा में ही जीवन की सार्थक्ता को अनुभब किया है। श्री जगनात खेत्र के एक प्रक्ष्यात को भी भीमभई जी की कविता की एक पंक्ती है। मो जीवन पचे नर्थ के पड़ी थाओ जगत उधार। और थाथ अपने जीवन के हीत ओ हीत से बड़ा जगत कल्नान के लिए कार्या कार्नाम दाए। जगत कल्नान की इसी भावना के साथ में आप सो के विश्वास पर खरा उतारने के लिए पूरी निष्टा वा लगन से काम करने के लिए सोधेव तत्पर रहूंगे। आए हम सभी एक जूठ हो कार समर्पित भाव से पत्तव्य पत्कोर आगे बढ़े तो था वही हो अवसाली वा आत्मो निर्वर भारत का निर्माड़। लिए बढ़ह। यदू से काम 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 को निर्वर बढ़े